Hello students, welcome to my history channel, मेरा नाम सिध्धान्त मिश्रा है और मैंने हिस्ट्री से MA किया है और मैं हिस्ट्री से UGC net qualified हूँ हमारी ये जो शंखला चल लई है सल्दनत कालीन इतिहास की उसका ये सात्वा लेक्चर है और हमने पिछले लेक्चर में रुकनुदिन फिरोष से लेके और रजिया सुल्तान तक का इतिहास जाना था और आज हम बैराम शाह से लेके नासरियुदिन महमूद जो की शंसी वंश का आकरी सुल्तान होगा नासरियुदिन महमूद इसके बारे में जानेंगे और यहां से शम्सी वंश का अंत हो जाएगा और इस अंत का इतिहास भी हम जानेंगे किस तरह से यह अंत हो जाता है अब क्योंकि यह जितने भी पुत्र हैं और जितने भी यह शम्सी वंश के हैं इनको शम्षी वंश इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इलतुतमिश का पूरा नाम है वो शम्षूत दीन इलतुतमिश है और शम्षूत दीन के नाम पे ही इसको शम्षी वंश कह रहे हैं जिसमें पांच सुल्तान हुए इसमें से दो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ लिये थे यदि आपने वो लेक्चर ना देखा हो तो मैं उसका लिंक शेयर कर दूँगा अपने इस लेक्चर के डिस्रिप्शन में आप वहां से जाके उस लेक्चर को देख सकते हैं जिससे आपको ये वाला लेक्चर बहतर समझ में आए हमने पिछले लेक्चर में बात की थी कि किस तरह स और 1240 से लेके 1242 तक बहरामशाह दिल्ली पे शासन करता है इसका पूरा नाम मुईसुद्दीन बहरामशाह है और ये एक नायब पतका सर्जन भी करता है जैसा कि हमने बताया था पिछले लेक्चर में आपको नायब ममालिकाद और पहला नायब बनाता है एद्गिन को और ये एक अयोग शासक है ये हमको मिनाज उस्तिराज हमको ये सूचना देता है कि ये शासक अयोग ये है लेकिन ये बहुती रख पिपासू है और ये रख बहाने में जरा भी संकोश नहीं करता तो हम देखते हैं जैसे ये एद्गिन है एद्गिन को जब ये नायब ममालिकाद और एद्गिन जो है वो सुल्तान की एक बहन होती जो विद्वा होती है उससे विवा कर लेता है और अपनी स्थिती को काफी मस्बूत कर लेता है और ये महल के द्वार पे एद्गिन एक हाती और नौबत रखना शुरू कर देता है जो कि सुल्तान का एक विशेशा अधिक जिसने तृइंट दो दोजाने, वाद्धियंत्र होते हैं जैसे शेहनाई है, नगारा है और यह एक तृएख महल के दवार के बाहरएंदू सारे सदस्वेकों को खड़े रहते हैं और ये उस समय बजाय जाते हैं जब सुल्तान या तो महल के अंदर आ रहा हो या फिर महल से बाहर जा रहा हो और अलग ही धुन होती है जब महल के अंदर प्रिवेश करता है और जब महल के बाहर जा रहा होता है दोनों में अलग-अलग धुन को बजाया जाता है जिससे लोगों को ये पता चल सके कि कब सुल्तान महल के बाहर जा रहा है और कब सुल्तान महल के अंदर जा रहा है तो ये जो नौबत रखना है ये सुल्तान का अधिकार है और अब ये नौबत रखना शुरू कर देता है अपने महल के बाहर एद्गिन तो अपनी स्थिती को काफी सद्रण कर ली है इसने तो इसलिए एद्गिन की ये हत्या करवा देता है बहरामशा और वो भी हत्या भी ऐसे वक्त पर कराता है जिस समय दिल्ली पर रजिया कूच करने आ रही है और उस समय ये बहरामशा इसकी हत्या करा जेता है एद्गिन की और अभी ये नाइबे मुमालिकात का जुपद है ये खाली हो जाता है इस पे किसी को भी काबिस नहीं किया जाता तो जो बद्रुदीन शंकर रूमी है ये आमीर हाजीब बहराम शाह का आमीर हाजीब वो अधिकारी है जो दर्बार के शिष्टाचार की देखरेक करता है कि दर्बारी शिष्टाचार जो शाही शिष्टाचार है वो सही से उनका पालन किया जा रहा हो तो ये जो अधिकारी है बद्रुदीन शंकर रूमी ये आमीर हाजीब उस समय और ये नाइब के जितने भी अधिकार थे अब क्योंकि एदगिन की तो हत्या हो गई है और उस किसी को बिठाया नहीं गिया तो नाइब की जितने अधिकार थे वो बद्रुदीन शंकर रूमी अपने कबजे में ले लेता है तो सुल्तान देखता है कि अब ये बद्रुदीन शंकर रूमी भी बहुती मजबूत हो गया है इस किस्तिती मजबूत हो गई तो सुल्तान इस हत्या कांड जो चल रहे हैं दिल्ली में इससे भैबीत हो जाते हैं इनको अपनी दशा के उपर चिंता होती है कि आगे चलके इनका जो भविश्य है वो हो सकता है इनका भविश्य भी अंदकार में चला जाए तो इसका जो वजीर है मुझबुद्दीन अब हमको यह नाम तुर्क विदेशी है उनको ताजिक बोला गिया है तो यह जो ताजिक है यह इसका लाब उठा कर शडियंत्र करता है अभी एक कांड होता है उसी समय हम देख रहे हैं अभी तक मंगोल आक्रमन नहीं कर रहे हैं दिल्ली पे लेकिन यह मंगोलों का पहला आक्रमन होता है 1241 म तायर बहादूर नाम का एक मंगोल है यह दिल्ली पे आक्रमन करता है वो यह घाद लगा के बैठे हैं कि दिल्ली की स्थिति कब ढीली पड़े तो वो दिल्ली के उपर आक्रमन करें तो यह मंगोल आक्रमन इस समय मुल्तान में तो नहीं कर पाते है क्योंकि मुल्तान का इक शड़ियंत्र करता है और क्योंकि सुल्तान इसको मुझब बुद्दीन को भेचते हैं मंगोलों से युद्ध करके मंगोलों को भगाने के लिए तो मुझब बुद्दीन कहता है कि मुझे एक विशेश अधिकार दिया जाए कि जैसे मैं चाहूं वैसे सेना का वहां पर संचा दे देते हैं मुझब बुद्दीन को अब ये मुझब बुद्दीन जो पेज है उसके उपर पन्ने पे लिख देता है कि जितने भी तुर्की सर्दारें उनकी हत्या कर दी जाए जो भी बहुत जादा मजबूत हो रहे हैं और सुल्दान के विरुद छड़ियंत्र कर रहे ह उनकी हत्या कर दी जाए अब ये मुझब बुद्दीन ये पन्ना जिसके शाही मुहर लगी हुई है ये आदेश जो है ये जाके सभी तुर्की सुल्तान तुर्की सर्दारों को दिखाता है और उनको बहरामशा के विरुद भड़का देता है तो जब ये मंगोल का अक्मन ह इनको भेजा जाता है जब हसंगौरी और वजीर जो मुझब बुद्दीन ये चाल चलके जो फर्मान जो धोके से उसमें सुल्तान से जो फर्मान ले लिया था वो तुर्की अमीरों को दिखा देता है और इस तरह से तुर्की अमीर जितने हैं वो सारे के सारे बहरामशा के विरुद्ध खड़ जाते हैं और इनमें एक विद्रो भड़ जाता है अब ये विद्रो करके सारे के सारे दिल्ली की तरफ पूच करते हैं और 13 मई 1242 में ये सारे तुर्की अमीर दिल्ली घुस जाते हैं और दिल्ली में घुस के बहरामशा का वद कर देते हैं वो अपने आपको सुल्तान घोशित कर देता है। लेकिन जितने भी तुर्की अमीर हैं, वो किश्लु खां को गद्धी पे बैटनावस का सुईकार नहीं करते हैं। और अब यहां पे हम देखते हैं, जो चौथा वंशाज है इल्तुतमिश का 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 इल्तु लड़ने के लिए भेजता है कुद्बुद्दीन हसन गौरी और मुझबुद्दीन को तो ये कुद्बुद्दीन हसन गौरी को नायबे मुमालिकात बना देते हैं और एक्तियारो दिन कारकुष जो लाहोर का एक्तिदार था जो भाग किया गया था उसको आमीर हाजिब बना दिया दता है तो इस तरह से जितने भी तुर्क अधिकारी है वो बड़े-बड़े पदों पे फिर से न्यूक्स हो गए है और इसका जो वजीर है जो बहरामशाह का जो वजीर था मुहजब गुद्दीन जो कि ताजिक था ये बहुती महत्यो कांशी है तो अब यहां से एक तुर्क अधिकारी बलबन है जिसका उदय हम देखेंगे और बलबन आगे चलके सुल्तान भी बनेगा तो यह यहां से बलबन अभी अमीर हाजिब के पत्पे है और यह इससे पहले हासी का इकतेदार था अब क्योंकि बहराम शाह का जो वद किया गया उसमें जितने भी तुर्की अमीर थे उसमें सबसे ज़्यादा उत्साह बलबन नहीं दिखाया था तो इस तरह से इसकी पदोननती कर दी जाती है और इसको आमीर हाजिब का पत दे दिया जाता है अलाव दिन मसूश शाह के समय हमसे ये प्रशन पूछा जा सकता है कि बलबन का जो उतकर्ष हुआ वो किस सुल्तान के समय में हुआ तो यह हमें याद रखना है कि बलबन का उतकर्ष अलाउद दिन मसूद शाह के समय में होता है और ये आमीरे हाजिब के पत पे आता है हमको इसके पत भी याद रतने हैं बल्बन के ये पहले हासी का एक्तियदार था अब ये आमीरे हाजिब बन गिया है आगे चलके हम देखेंगे ये नाइबे मुमालिकात बनेगा और आगे चलके सुल्तान भी बन जाएगा तो इसकी जो यात्रा है राजनीतिक यात्रा इसके बारे में कहा गिया है कि पहले मलिक था जो खान बन गिया और खान से फिर वो सुल्तान बन गिया तो ये काफी इंट्रेस्टिंग में हसन कारलुक जैसा कि रजिया सुल्तान के समय में जो मंगोलों से विरुद्ध आक्रमन करने के लिए दिल्ली से सायता मानता था वो 1545 पे मुल्तान पे अधिकार कर लेता है अब इसी समय मुंटा नाम का एक मंगोल है जो की उच्छ पे भी आक्रमन कर रहा है तो इस तरह से पश्चिम में काफी इशान्ती फैल गई है लेकिन अब यहां से हम देखते हैं कि बल्बन की जो नीतियां है वो किस तरह से दिल्ली सल्टनत को किस तरह से मधबूत करेंगी और विदेशी आक्रमन जितने भी हो रहा है मंगोलों के उससे दिल्ली सल्टनत को किस तरह से बचाता है यह बल्बन का जो नेतरत्त है इसके नेतरत्त में जो सेना है वो पहुंचती है रावी नदी और जब यह सेना रावी नदी में अपना शिविड लगाती है पहली बार ऐसा हुआ है कि उसने दिल्ली सल्टनत में हमने देखा था बहराम शाह के समय में भी मंगोल आये पहला आक्रमन मंगोलों का बहराम शाह के समय में हुआ अब दिल्ली सल्तनत जो है वो मंगोलों को भगाने में पहली बार यहाँ पे उसको सफलता मिलती है और इसी कारण अब बल्बन का क्योंकि प्रभाव बढ़ गिया है तो जो बल्बन है वो अब यहाँ से शडियंत्र करेगा और इस मसूष शा को उतार के गद्दी से अपना एक दूसरा एक सुल्तान है कटपुतली जिसको अपने हाथों की बनाने चाहता है नासिरुद्दिन महमूद उसको दिल्ली पे काबिस करेगा तो जितने भी तुर्क अधिकारी है वो इससे इर्शा करने लग जाते है लेकिन बल्बन की जो दूर दर्शिता है वो इतनी जादा है वो जितने भी तुर्क अधिकारी है उनकी इर्शा को बहुत अच्छे से समझ जाता है और क्योंकि वो जानता है कि ये इर्शा के चलते उसका भी बत करवा सकते हैं तो इसलिए वो सुल्तान की गद्धी पे अपना जो कटपुसली है वो बढ़ाना चाहता है अब ये 10 जून 1246 को मसूज शाह को कारागार में डाल देता है और वहां तो उसकी मृत्वी हो जाती है और यहां से नासिर उद्दीन महमूद जो की पांचमा और अंतिम शासक है शमसी मंच का उसका हम उद्धा देखते हैं और ये 1246 बे लेके 1265 यानि की करीब 20 साल का इसका शासन है और ये इलतुत्मिश के जेश्ट पुत्र जो की नासिर उद्दीन महमूद एक हमने आपको बताया था इलतुत्मिश का जो पुत्र है जिसके नाम पुसने मकबरा बनवाया था उसका ये सबसे छोटा पुत्र है नासिरुद्दिन महमुद इसका भी नाम है और इसको दर्वेश इसकी उपादी है दर्वेश सुल्तान इसको बोला जाता है क्योंकि ये काफी संत स्वभाव का था और 17 वर्ष की आयू में इसका राज्य रोहन हो जाता है और ये जो बल्बन है ये शड़ियंत्र करता है और नासिरुद्दिन महमूद की मा के साथ मिलके जो मसूद शाह है उसको कारागार में डाल देता है संतस्वाव का है और इसको राजनीती में इतनी रुची नहीं है और ये देख रहा है कि जितने भी जितने इसके भाई है वो सब किसी न किसी तरह से उनको तुरकने चाह लिया जो है वो उसको गद्री सोतार रहे और वद हो रहा है सबका तो ये अपना जो पूरा समय है ये पूरा समय अपना इबादत में बिदाता है और कुरान की जो प्रतिलिपियां है उनको बना के बेचता है और शर्दालों के लिए ये टोपी बनाता रहता है और उसी से अपनी जीवन जो व्याय है जो अपना जीवन का जो खर्च है वो उसी से निकालता है और राजकोश्टे कुछ भी धन नहीं लेता अपने वेक्तिगत खर्च के लिए और यही दिल्ली का एक मात्र ऐसा सुल्तान है जिसकी केवल एक ही पत्नी थी और बल्बन की पुत्री है जो की हुजैदा नाम है उसका बल्बन अपनी पुत्री का विवाई से सुल्तान से कर देता है और अपनी स्थिती को और भी आदा मजबूत कर लेता है तो ये जो नासरुद्दिन महमूद है ये मिनाज ने जो किताब लिखी है तबकाते नासरी जो मैं आपको पिछले लेक्चर में ही बता रहा था तबकाते नासरी इसी सुल्तान को समर्पित की है तबकाते नासरी तो मिनाज ने इसको दिल्ली का आदर्श सुल्तान बताया है और बोला है कि ये दिल्ली का आदर्श सुल्तान था और अपनी पुस्ता के तबकाते नासरी वो इसी को समर्पित किये अब हम देखते हैं यहां से बल्बन का जो उतकर्श है वो किस तरह से होता है ये बल्बन के उतकर्ष का ही काल है जो नासर अद्दीन महमूद जो सुल्तान तो नासर अद्दीन महमूद है लेकिन बल्बन ने अपनी पुत्री हुजैदा का सुल्तान से विवा करा दिया है अपनी स्थिती को मच्बूत किया है और बल्बन को अब ये नायबे ममालिकात का पद में ही रहते हैं और इसको बल्बन को सुल्तान उलुक खां की उपादी देता है उलुक खां एक ऐसी उपादी है मतलब उलुक खां उपादी उसको दी जाती है जैसे फारस में एक युद्धा था उलुक नाम का जो की बहुत महान युद्धा था तो उसी के नाम पर उप इसका आर्थ होता है महान तो जो भी जिसको भी महान की उपादी दी जाएगी तो उसको उलुक खा की उपादी देते थे यह अब वल्बन के क्या है दो बड़े प्रतिद्वंदी पैदा हो जाते हैं सल्तनत में एक तो है बिहार का राज जेपाल जिसका नाम है असन कुतलुक और दूसरा इमामुद््दीन रिहान है, यह भारतिय मुसल्मान और यह तुर्की नहीं है, यह भारतिय मुसल्मान है तो relevant तुर्की मुसल्मानों का गुड़्ड बना हुआ है और तुर्की अधिकारburg cum okay is और दूसरा इमामुद्दीन रेहान के नेतरत में बारतिय मुसल्मान भी अब उनका भी उदय होने लग गया है तो ये दोनों के दोनों देखते हैं कि बल्बन की शक्ती बहुत बढ़ रही है और सुल्तान पर बहुत आदा प्रभाव हो गया उसका तो इसकी शक्ती को कम करने के लिए ये सुल्तान को बहुत भड़काते हैं दोनों के दोनों मतलब कुतलुख खां और इमामुद्दिन रिहान जो है ये सुल्तान को भड़काते हैं और सुल्तान नासिरुद्दिन महमुद इनके भैकावे में आ जाता है और ये बल्बन को हासी जाने के लिए आदेश देता है और पहले हासी जाने का आदेश देता है फिर उसको ऐसा लगता है कि हासी तो ज्यादा दूर नहीं दिल्ली से तो ये लोग और उसको भड़काते हैं सुल्टान को अब वहां से नागवर जाने का आदेश देता है अब यहां से बल्बन दोनों ही बार मान जाता है और कोई विद्रो नहीं करता क्योंकि उसको पता है इस समय विद्रो करना उसके लिए घातक सिध्ध हो सकता है अभी वो इतना मस्बूत नहीं हुआ और जो सुल्तान के जो बाकी चहलगानी के जो बाकी सदत से हैं उनके पास भी काफी शक्तिया हैं तो क्योंकि बल्बन भी चहलगानी के ही सदत से रह चुगा है तो उसको चहलगानी के तोर तरीकों के बारे में बहुत अच्छे से पता है कि तब पासा पलट सकता है उसका तो वो यहाँ पे अभी दोनों ही बार सुल्तान के आदेशों को मान लेता है और पहले नागौर और फिर पहले जहांसी और फिर नागौर चला जाता है अब यह नागौर जब जाता है इस समय एक बहुत महत्पूर्ण काम यह करता है कि जो राजपूतों की शक्तियां जो बढ़ रही है जो रंधम भूर का किला जो मैंने बताया था आपको उनकी शक्तियों को काफी कम करता है और वहाँ पर राजपूतों को अपने नियंतरण में लाने का बहुत रहत्ने करता है तो यह काफी प्रशंसनी कारे करता है सुल्टान की नजर में लेकिन अब यहाँ पे क्योंकि जैसे मैंने आप को रहता है इमामुद्दिन रहान जो है ये भारती मुसल्मान है तो तुर्की अधिकारी जितने होते हैं उनको लगता है जब ये बल्बन यहां से चला जाता है उस समय इमामुद्दिन रहान जो है भारती मुसल्मानों को उनको अच्छे अच्छे पदों पे न्यूक्त करने की कोशिश करने लगता है और उस तरह से भारती मुसल्मान उनकी स्थिती काफी मजबूत होने लगती है तो जितने भी तुर्की अधिकारी है उनको ऐसा लगता है कि हमने बल्बन को तो इसलिए हटाया था और यह सारे सारे अबलिन पे एक्षटे होते हैं जितने भी तुर्क अधिकारी हैं और बल्बन के साथ दिल्ली की तरफ कूच करते हैं अब यह जैसी दिल्ली की तरफ पहुंच रही होते हैं तो जो सुल्तान है नासिरुदीन महमुद जो मैंने बताया आपको दर्वेश जिसकी उपाधी है ये सुल्तान इससे कोई भी संघर्ष नहीं चाता इस समय और क्योंकि इसकी वैसे भी राजनीती वेगरा में कोई एतनी ज़्यादा देशस्पी नहीं है तो ये वापस बल्बन को नाइबे मुमालिकात का पद्दे देता है और अपने जितने भी विशेश अधिकार हैं वो भी बल्बन को ही समर्पित कर देता है और बोलता है कि चासन की बागदौर जो है वो एक तरह से बल्बन की हाथ में आ जाती है तो अब ये जो इमामुद्दीन रिहा ने इसको बदाईयों भेज दियाता है और फिर इसको बहराईज भेज देते हैं और जहां पर सदमे से इसकी खुदी मृत्ति हो जाती है ये सोचके कि अब बल्बन जो है वो इसको आगे चलके वैसे भी छोड़ेगा नहीं और बल्बन वैसे भी बहुत ही मजबूत हो गया है अब बल्बन यहां से जो उसकी शक्तियां हैं वो चार गुनी बढ़ जाती है अब वो छत्र धारण करना शुरू कर देता है छत्र जो है वो सुल्तान का ही एक अधिकार है सुल्तान जहां चलता उसके उपर एक छत्र चलता था तो अब ये बल्बन इस छत्र को धारन करता है और इस अपने जो महल है उसके आगे हाती और नौबत भी रखना शुरू कर देता है तो सुल्तान इसका कोई भी विरोध नहीं करता और सुल्तान क्योंकि संगर्ष भी नहीं चाता और बल्बन एकतने से भी सारे सुल्तान के अधिकार को हड़प लिया है और बैठा सुल्तान है नासिरुद्दिन महमूद लेकिन नासिरुद्दिन महमूद को ही पता है कि वो के दिल में भै भी है वो भैबीद भी रहता है और इस भै के कारण उसके पास और कोई रास्ता भी नहीं बचता इसलिए वो शायद आदर्स सुल्टान बन जाता है और अब ये क्योंकि छत्र धारन करना शुरू कर देता है बल्मन तो जो हसन गौरी है कुद्बुद्दिन हसन ग देख रहे हैं जो भडर दर्वार में हुई है तो और इस भी बल्मन को सुल्टान की तरश से कोई भी विरोध नहीं होता सुम्तिन की तरध से और सुल्टान इसको नजर अंदास कर देता एक तरी cauliflower तो इससे ही हमको यह पता जलता है कि बल्बन अब कितना जादा मजबूत हो चुगा है और वो हत्याएं भी कर रहा है और फिर भी सुल्दान उसको कुछ नहीं कर रहा है अब अवद का जो राजिपाल है कुतलुक खां ये कुतलुक खां भी विद्रो कर देता है और पश्चि में और ये अवद में दोनों ये विद्रो कर देते हैं और इस विद्रो का दमन बल्बन कर देता है बहुत ही सफलता पूरवक तो बल्बन जो है किस तुना से करता है इसका अब ये दोनों मिलके दिल्ली की तरफ पूछ जब कर रहे होते हैं तो बल्बन दिल्ली का दौर ब अब इस समय बंगाल और मंगोलों के विरुद इसकी क्या नीती है उसके बारे में देखते हैं बारा सो पचपन में तुग्रिल खां जो की लखनोती का शासक है ये अपनी स्वतंतता गोशित कर देता है अच्छा बंगाल और जितने भी सीमा वरती जितने प्रदेश हैं जैसे मुल्दान है और उच्छ है ये जैसे ही देखते हैं कि दिल्ली में थोड़ी सी भी धिलाई हो जैसे ही देखते हैं कि दिल्ली थोड़ी सी मजबूत नहीं है उसी समय ये अपनी सुतंतता को गोशित कर देते हैं और जो तुग्रिल खां है ये मुगिसित दीन नाम की उपादी धारन करता है अपने नाम का खुदबा पढ़ता है और अपने नाम के सिक्के भी चलवाता ह तो अब हमने ये याद रखना है कि तुग्रिल खां मुगिसित दीन की उपादी धारन करता है इससे पहले हमने देखा था कि अलीम मर्दन खां ने अलाव दिन की उपादी धारन की थी और दूसरा जो सुल्तान था मंगाल का एवास खिल जी उसने भी एक उपादी धारन की तो हमको ये उपाधियां याद रफनी है और अब हम देख रहे हैं कि ये भी अपने आपको सुल्तान ही बना रहे हैं तो ये एकतना से सल्तनत, बंगाल में भी एक सल्तनत की स्थापना कर रहे है इसके बाद जब ये तुग्रिल खां अपने घोशना कर देता है लखनौती में कामरूप में मारा जाता है तो जो कड़ा एक जगे है उत्तर प्रदेश में, यहां का एक सूबेदार है अरसलान खां ये लखनौती पे अपना अधिकार कर लेता है और महमूत के शासन, मसल्लब जो महमूत का शासन है, उसके अंत तक जो बंगाल है वो सुतंत्र ही रहता है और इस पे अधिकार नहीं हो पाता दिल्ली सलसनत का दुबारा अब ये जो मंगोल जो आत्रमन कर रहे थे वहाँ पे एक नेता है मंगोलों का हलाकू ये हलाकू और सुल्तान के बीच में एक समझहौता होता है और ये समझहौता इसलिए हो पाता है क्योंकि बल्बन की जो नीतियां है उसके तहट मंगोल अब दिल्ली के साथ समझोता करना चाह रहा है तो हलाकू के जो राजदूत है वो दिल्ली आते हैं और बल्बन कुछ ऐसी नीति करता है कि जितने भी शत्रू है उसके बल्बन के जितने भी शक्त्रू हैं उनके काटे हुए सर का प्रदर्शन कुछ इस तरह से करता है कि राजदूत जो आ रहे है हलाकू के जो मंगोल जो राजदूत आ रहे हैं उनको शासन की शक्ती का अनुमान लगे और उनको ये लगे कि दिल्ली बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है और दिल्ली पे आकरवन करना भी इतना असान है नहीं तो जो खलाकू है वो सुल्तान को ये आशवासन दे देता है कि पश्चिम सीमा पे अब वो कोई विरोध नहीं करेगा और 126061 में जो मिश्ट की सेनाएं हैं वो हलाकू को खरा दती है अब ये कुछ इतिहास की घटनाएं घट रही हैं मद्धे ऐशिया में तो इससे दिल्ली के सतना से प्रभावित हो रही है हलाकू को मिश्ट की सेनाएं जब हरा दती है और हलाकों की मृत्ति उजाती है उससे बल्बन को काफी राहत मिलती है कि अब मंगोलों का जो खत्रा है वो कुछ समय के लिए अब टल गिया है अब इसके बाद जो है बल्बन थोड़ा सामराज विस्तार भी करता है नासिरुद्दीन महमूद के अधीनों के वो कन्नौज का एक तलसंदा दुर्ग है उसको जीत लेता है और 1254 में जो कटेहर है जो कटेहर हैं मतलब एकतना से जो जाती है लूटेरों की जाती है वहाँ पे लूट पार्ट करते थे ये दिल्ली में तो इनका जो विद्रो है इसको अभी ये कटोरता से दमन करता है बल्बन तो ये इसकी शक्तियां है ये इसके कुछ कार्य है लेकिन इसका एक अभियान मेवाड के विरुद जैत सिंग के विरुद ये बिफल हो जाता है और ये इसको जीत नहीं पाता तो मेवाड जैसे हमने पहले भी देखा था इल्तुतमिष भी मेवाड जीत नहीं पाता है और उसी तरह से बल्बन भी मेवाड नहीं जीत पाता है अब हम देखते हैं शम्ची वंश का अंत किस तरह से होता है और नासिरुद दीन का अगर हम मुल्यांकन करें तो हम उसके बारे में कुछ जानते हैं अभी इसका जो नासिरुद्दीन महमूद का जो अंतिम के छे वर्ष है ये काफी शांती युक्त बीटते हैं हमने देखा मंगोलों का भी खतरा टल चुगा है और अब क्योंकि बंगाल पे ये अधिकार भी नहीं चाते तो एक तरह से सल्दनत में शांती है और बारासों चांचट में नासिरुद्दीन की मृत्टी हो जाती है एक पुस्तक है सियारुल औलिया अमीर खुर्द की लिखी हुई है इसमें अमीर खुर्द ये उलिखित करता है जिस समय ये शांती का युक चला था छे वर्ष का उस समय बल्बन को सुल्टान बनने की काफी तीवर महत्तु कांचा थी तो बल्बन सुल्टान बनना चाता था ये अमीर खुर्दम को बताते हैं अपनी पुस्तक सियारुल औलिया में और ये जो सुल्टान की जो मृत्यू हो गई है इसके बारे में बहुत सारे इतियास कारों ने मद्धिकाली नितियास कारों ने लिखा है और जैसे कि इसामी, इबन पटूटा और फरिश्ता ये ऐसा मानते हैं कि सुल्टान की मृत्यू का दोशी जो है ये ऐसा बोलता है कि सुल्तान जो है बीमारी से मरा, ये भी एक मद्यकाली नितिहासकार है सरहिंदी, जब हम आगे सैयद वंच पढ़ेंगे, तो हम देखेंगे कि सैयद वंच का एक मात्र जो स्रोध है पढ़ने का वो तारीखे मुबारक शाही है, ये आगे एक मुबारक शा हुआ मानता है, बाकी जितने भी इतिहासकार हैं जैसे इसामी, जो कि मुहमद बिन तुकलग के समय में आएगा, या इबन बटूटा, या फरिष्टा, ये सब मानते हैं कि सुल्तान की मृत्यू जो है वो उसके लिए बलबंदोशी, जैसा कि इसामी जो है वो लिखता है ए कि नायब बलबंदो ने सुल्तान को माड़ डाला और वो सोयम सुल्तान बन गिया, बटूटा की पुस्तक है रहला, उसमें ऐसा वो बटूटा ऐसा लिखता है, इसामी की जो पुस्तक है फुतूस सलातीन, उसमें भी ये दावा करता है इसामी कि सुल्तान नासरुदीन को और यह बात दिल्ली के नागरिक भी जानते थे, तो ऐसा इसामी हमको बताता है फुतूस सलातीन, पुस्तक में कि सुल्तान को विश दिया गया और ये बलबंद नहीं दिया और जो नागरिक है दिल्ली के वो भी ये जानते थे, और बटूटा हमको रहला किताब में अपनी ही है मिनाज, मिनाज जो सिराज दिल्ली में काधी पत पर रहता है, ये दिल्ली का आदर सुल्तान इसको बताता है, नासिरुद्दिन महमूद को और अपनी पुस्तक इसको समर्पित करता है, इसमें अगर हम इसका मूल्यांकन करें तो जितने नासिरुद्दिन पहले के कट ही है क्ते सबस्क्राइब परमज कर दिया शायद ये इतने लंडे समय तब अधिकोर और Prophet पामी जो इतिहासकार है मद्देकाली वो ऐसा हमको एक सूचना देता है कि इसके बारे में नासुर दिन महमूत के बारे में बोलता है कि वो बिना तुर्की सरदारों की अनुमती के हाथ पैर भी नहीं हिलाता था और ना ही वो पानी पीता था उनकी मर्दी के बिना और ना ही सूने जाता है उनको सूचित किये बिना. तो इससे हमें पता चलता है कि तुर्की सरदारों का उसते कितना जादा अधिकार था मतलब कितना उनके अधीन था हम को ये पूछा जा सकता है कि किस इत्यासकार ने नासर अधिर महमूद के बारे में ऐसा बोला है कि वो बिना तुर्की सर्दारों के ना हाथ पैर हिलाता था ना सोने जाता था और यह हमको एक्जाम में उल्टा ये भी पूछा जा सकता है कि ये कथन देंगे कि इसामी ने ऐसा किस सुल्टान के लिए कहा है तो प्रश्ण जो है दोनों तरह से आ सकते हैं आपसे ये भी पूछा सकता है कि किस सुल्टान के बारे में बात हो रही है और आपसे ये भी पूछा सकता है कि किस मद्यकारी नितिहासकार ने ना सिरु दिन महमूद के बारे में ऐसा कहा है अब इसके बारे में एक बात और भी थी कि जैसे मैंने आपको उता है कुरान की प्रतिलिपिया बेचकर अपना खड़ चलाया करता था और अपने समय का ये शेष्ट सुलेखक था और धर्म पर आयाना था तो ये इसकी कुछ विशेष्टाएं हैं और अब ये इसके आगे हम बल्बन के बारे में पढ़ेंगे और बल्बन का जो काल होगा वो एक निरंकुष्ट शासन होगा उसमें बहुत ज़दा शक्तियां सुल्तान की हाथ में हम देखेंगे अभी तक हम जैसे देख रहें कि जितने भी सुल्तान है वो बहुत ज़दा उनके पास शक्तियां नहीं है और तुरकने चालिहा जिस तरह से सुल्तानों को गदी पे बिठा रहा है उतार रहा है और क्योंकि बल्बन भी तुरकने चालिहा का सदस्य है उसको तुरकने चालिहा के बारे में बहुत अच्छे से पता है तो हम आगे चल के देखेंगे कि इस तरह से बल्बन तुरकने चालिया का खात्मा कर देगा और एक तरह से शासन की मस्बूश शासन की स्थापना करेगा तो यहाँ से हमारा शम्शी वंश खतम हो जाता है अब बल्बन जो सुल्तान बन रहा है दूसरा वो दूसरे इलबारी वंश की स्थापना करेगा इस शम्शी वंश को इलबारी वंश भी बोलते हैं शम्शी वंश भी बोलते हैं क्योंकि इलतुत में जो है वो इलबारी तुर्क था अब बल्बन भी इलबारी तुर्क है और बल्बन दूसरे इलबारी बंच की स्थापना करेगा तो जानने के लिए अभी आप हमारा दूसरा लेक्चर देखिएगा बल्बन का और उम्मीद करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा यदि आया हो तो लाइक करें सबस्क्राइब करें मेरे चैनल को जिससे आपको आगे के नोटिफिकेशन मिलते रहें धन्यवाद